नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों मेरा नाम है महेश मिश्रा और मैं आपको पढ़ाता हूँ Economics. तो जैसा कि हमने प्रॉमिस किया था, हम आपके लिए वन शॉट्स ला रहे हैं हर चैप्टर के और आपके हाफ ईयरली में हम लोग मदद करने वाले हैं बच्चों। तो आज का वन शॉट है बच्चों Demand के बारे में। पिछले कुछ एक वीक से Economics का वन शॉट नहीं आ पाया था, उसके लिए सॉरी आप लोगों को, क्योंकि दोस्तों कुछ फैमिली में मेडिकल इश्यूज आ गए थे जिसकी वजह से मैं आपके लिए ये वन शॉट्स नहीं बना पा रहा था। लेकिन अब ये रेगुलर बेसिस पे अपडेट होते रहेंगे और पुरानी जो वीडियोस रह गई हैं उनको हम फास्ट फास्ट अपलोड कर देंगे, तो हो सकता है आपको जल्दी जल्दी ज़्यादा वन शॉट्स मिल जाएं। तो दोस्तों आज के चैप्टर का नाम है Demand, microeconomics chapter number 3 Demand। Demand सोचते ही दिमाग में क्या आया आप लोगों के, क्या मतलब है इस Demand का? दोस्तों जैसे मैं, मैं चाहता हूं कि भाई मेरे पास घर हो, बंगला हो, गाड़ी हो, शोहरत हो, सब कुछ हो। ऐसी आप सब भी चाहते हैं कि आपके पास एक अच्छा घर हो, अच्छा बंगला टाइप का, अंबानी टाइप का घर हो। ये देखो जैसे मैंने आपके लिए अंबानी का घर बना रखा है, ये रहा एंटीलिया। तो आप सब चाहते हैं कि बड़े बड़े घर, बंगले, अच्छी महंगी गाड़ियां हो। इसका मतलब ये नहीं है कि आपने इकोनॉमी में Demand क्रिएट कर दी है। मतलब सिर्फ इच्छा करने से, सिर्फ सपने देखने से, सिर्फ चाहने से Demand क्रिएट नहीं होती। तो Demand के लिए क्या जरूरी है, आओ मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाता हूं कि कैसे Demand क्रिएट होती है। तो बच्चों ये हमारे हैं छोटू उस्ताद, तो हम इनको मानते हैं चैंप। कहाँ गए हमारे चैंप? अरे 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 भैया चैंप, इनका नाम रखा है हमने चैंप उस्ताद। तो हमारे जो लिटिल चैंप है ये चाहते हैं यार सारे बच्चे साइकिल से जाते हैं, मुझे भी साइकिल मिल जाए। तो ये सपना देख रहे हैं बैठे बैठे कि काश मेरे पास एक बेहतरीन साइकिल होती और मैं उससे स्कूल जाता घूमता। तो इन्होंने Demand क्रिएट करी नहीं, अभी Demand क्रिएट नहीं करी। तो Demand सिर्फ विश से क्रिएट नहीं होती, डिजायर से क्रिएट नहीं होती। अभी इन्होंने Demand क्रिएट नहीं की। ये गए अपने पापा के पास, इन्होंने बोला पापा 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 मुझे ना एक साइकिल चाहिए। पापा ने कहा अरे बेटा कैसी बात कर दी तूने, तो बड़ी अच्छी चीज मांगी है, ये पकड़ पैसे और जाके साइकिल खरीद ले। अभी भी Demand क्रिएट नहीं हुई है। ये गए फैक्ट्री में, क्योंकि ये अगले दिन जाके सो गए। इन्होंने कहा कि यार पैसे मिल गए हैं, बाद में जाके साइकिल खरीद लूंगा। तो यहां पर सिर्फ इच्छा थी, यहां पर इनके पास पैसे आ चुके हैं, लेकिन अभी तक खर्च करने की इच्छा नहीं आई है। ये सोच रहे हैं एक दिन इन पैसों को लेके सो जाऊं, फिर अगले दिन जाऊंगा साइकिल खरीदने। जब अगले दिन ये फैक्ट्री में गए और इन्होंने कहा ये पकड़ पैसे और ला मेरी साइकिल, तब जाके Demand क्रिएट कर दी। तो Demand का मतलब इच्छा होनी चाहिए, आपकी कैपेसिटी होनी चाहिए और डिजायर टू स्पेंड होनी चाहिए। तो विलिंगनेस और एबिलिटी जब दोनों आ जाएंगी तो ही इकोनॉमी में आप Demand क्रिएट कर सकते हो। अब एग्जाम में कैसे लिखोगे, आओ जरा मैं बताता हूं। एग्जाम में ये डेफिनेशन आपको लिख के आनी है। <clears throat> अच्छा बच्चों, Demand को ना हम दो कैटेगरी में पढ़ेंगे। एक होगी इंडिविजुअल Demand, ये जैसे, जैसे ही हमारा चैम्प था ऐसे ही एक एक पर्सन की Demand। जब एक अकेले पर्सन की Demand को आप कैलकुलेट करोगे तो उसे कहा जाएगा इंडिविजुअल Demand, अकेले की Demand। लेकिन जब बहुत सारे लोगों की Demand को जोड़ दोगे तो बन जाएगी मार्केट Demand। तो एक हो गया इंडिविजुअल Demand जो अभी डिस्कस कर रहे हैं, और इसके बाद मार्केट Demand। तो इंडिविजुअल Demand की डेफिनेशन क्या होती है, आओ जरा समझें। ये कहता है कि ये बहुत सारी क्वांटिटी, ये कह रहा है individual Demand refers to quantities किसी कमोडिटी की जो एक सिंगल कंज्यूमर एबल भी है और चाहता भी है खर्च करना, किस पे जी? प्राइसेस पे। कीमत देना बहुत जरूरी है। अगर वो साइकिल पचास हजार की होती और उसके पास सिर्फ बीस हजार होते तो वो साइकिल नहीं खरीद पाता। तो कीमत, किस कीमत पे वो साइकिल खरीदने को तैयार है, और ये एक पीरियड ऑफ टाइम होगा जहां पर हम Demand को मेजर करेंगे। तो ये कुछ कीवर्ड्स हैं, इनको अगर आपने Demand की डेफिनेशन में डाल दिया तो आपको मिल जाएंगे पूरे नंबर। तो बच्चों अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो इस डेफिनेशन का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं जबरदस्त तरीके से। तो ये हो गया हमारा इंडिविजुअल Demand। अब आते हैं हम इंडिविजुअल Demand के कुछ एग्जाम्पल्स। क्या कहता है भाई, ये जो मैडम है, ये सारी मैडम है, सारी मैडमों का एग्जाम्पल डाले मैंने। तो ये लोग जो मैडम है ना बहुत Demand करती हैं, तो ये सब इंडिविजुअल Demand है। एक अकेला पर्सन क्या खरीदना चाहता है, क्या सोच रहा है, दैट इज इंडिविजुअल Demand। और अब आते हैं हम मार्केट Demand पे। मार्केट Demand जब बहुत सारे इंडिविजुअल्स इकट्ठा हो जाएं, देखो जी कितने सारी लड़कियां इकट्ठा हो रखी हैं, कितने सारे लोग मॉल में शॉपिंग करने के लिए जा रहे हैं, ये देखो बाजार में सब्जी खरीदने के लिए जा रहे हैं, तो ये सब क्या है, मार्केट Demand। तो जब बहुत सारे इंडिविजुअल एक साथ Demand करें और उन सब Demand को जोड़ दिया जाए, you will get the market Demand। तो इंडिविजुअल Demand की डेफिनेशन में सम जोड़ दो, मार्केट Demand निकल आएगा। तो market Demand refers to goods at a particular price, यहां पर भी है, और सम टोटल की बात की जा रही है जब all the consumers in the market, एक मार्केट के अंदर सारे के सारे कंज्यूमर किसी कमोडिटी की कितनी Demand करने वाले हैं, कितनी क्वांटिटी खरीदने वाले हैं, जब उसको जोड़ दिया जाए, सम कर दिया जाए, you will get the market Demand। Example के हिसाब से दे रखा है कि एक इंडिविजुअल की क्वांटिटी को जब जोड़ दिया जाए तो क्या आ जाएगी, हमारी मार्केट Demand निकल के आ जाएगी। अगर आप चाहो तो इसका डायग्राम भी बना सकते हो, डायग्राम अभी आगे देखते हैं बच्चों। अगला टॉपिक है हमारा Demand स्केड्यूल। इस स्केड्यूल के हिसाब से हम कर्व बनाना सीखेंगे। तो Demand स्केड्यूल का मतलब हो गया जब डिफरेंट डिफरेंट प्राइस पे कंज्यूमर किसी कमोडिटी की कितनी कितनी क्वांटिटी खरीदने को तैयार है। इस पूरे के पूरे ऑप्शंस को, इस पूरे के पूरे कॉम्बिनेशंस को जब आप एक टेबल में दिखा दो तो उसे कहते हैं डिमांड स्केड्यूल। जैसे हमने गोपीचंद का डिमांड स्केड्यूल बनाना चाहा तो जब किसी कमोडिटी का एक्स वाई जेड कोई भी कमोडिटी ले सकते हो, आइसक्रीम ले लो, बनाना ले लो, एप्पल ले लो, कुछ भी ले लो, जब उस जब उस कमोडिटी का प्राइस एक रुपए था बच्चों, एक रुपए जब उसकी कीमत थी, तो वो उसकी चार यूनिट कंज्यूम करना चाहता था। जैसे उसका प्राइस बढ़ गया, उसने अपनी कंजम्पशन कम कर दी, और प्राइस बढ़ गया, कंजम्पशन और कम कर दी। तो ये दिखाता है एक कंज्यूमर के डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशंस को जो कंज्यूमर कंज्यूम कर सकता है डिफरेंट डिफरेंट प्राइसेस पे। और अगर इसी को हम चार्ट में प्रेजेंट करना चाहें तो कुछ इस तरीके से हमारा डिमांड कर्व बनेगा। देखो कैसे, जब प्राइस एक रुपए है तो डिमांड थोड़ी ज्यादा है, जब प्राइस दो रुपए हो गया डिमांड थोड़ी सी कम हो गई, पीछे को आ गई, फिर प्राइस एक रुपए और बढ़ गया, डिमांड थोड़ी सी और कम हो गई। तो ये तीन पॉइंट हमें मिल गए और जब इन पॉइंट्स को हमने मिला दिया तो we will get the demand curve. तो एग्जाम में अभी आपने देखा मैंने पहले लाइन बनाई, ये तरीका है एग्जाम में डिमांड कर्व को सही बनाने का। तो अगर आपके पास ज़्यादा अच्छा स्केल या ग्राफ अवेलेबल नहीं है बच्चों, तो ऐसे बना देना लाइन पहले और फिर पॉइंट्स उस पर मेंशन कर देना। इस तरफ क्या दिखाओगे आप? हमेशा प्राइस को दिखाओगे। इस तरफ किसको दिखाओगे? हमेशा क्वांटिटी को दिखाओगे। ये होगा एक्स एक्सिस हमारा, ये होगा वाई और ये जीरो। इनमें एरो लगा दोगे ऐसे करके आप, और D D is the demand curve. इन पॉइंट्स को नंबर देना चाहो तो A B C P Q R, कोई भी आप नंबर इनको दे सकते हो। तो ये हो गया हमारा इंडिविजुअल डिमांड स्केड्यूल और ये सिंपल सा इंडिविजुअल डिमांड कर्व। चलो जी, अब आते हैं मार्केट डिमांड स्केड्यूल में। जब कई कंज्यूमर्स की डिमांड को जोड़ दिया जाए तो we will get the market demand schedule. यहां पर हमने एक मार्केट में दो ही कंज्यूमर माने हैं, बहुत बड़ी टेबल लेके हम लोग नहीं चल रहे। तो माना बाजार में दो ही कंज्यूमर है, तो एक पहले वाले कंज्यूमर की कितनी क्वांटिटी डिमांड कर रहा था, दूसरा वाला कंज्यूमर कितनी क्वांटिटी डिमांड कर रहा था। जब दोनों को हमने जोड़ दिया तो जो निकल के आ गई वो क्या निकल के आ गई बच्चों? मार्केट डिमांड निकल के आ गई। सिंपल सोबर गुलशन ग्रोवर, बेहतरीन तरीका है मार्केट डिमांड शेड्यूल निकालने का। सिर्फ दो कंज्यूमर लो और टेबल में प्रेजेंट कर दो। अगर आप चाहो इसको ग्राफ में प्रेजेंट करना तो ग्राफ में आप इस तरीके से प्रेजेंट कर सकते हो बच्चों। यहां पर हमने कंज्यूमर नंबर वन का डिमांड कर्व बना दिया, यहां पर कंज्यूमर नंबर टू का बना दिया, और जब इन दोनों को जोड़ा तो जो निकल के आया वो निकल के आया हमारा मार्केट डिमांड स्केड्यूल। ऐसे ही ये इंडिविजुअल डिमांड स्केड्यूल है, इसका डायग्राम मैंने पीछे वाली स्लाइड में आपके लिए बना ही दिया था, दोबारा बना देते हैं एक बार।
ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये जीरो। यहां पर हम दिखा रहे हैं क्वांटिटी ऑफ द कमोडिटी को, यहां पर दिखा रहे हैं हम प्राइस ऑफ द कमोडिटी को, और ऐसे करके आपका डिमांड कर्व बन के आ जाएगा। इसको थोड़ा सा मैच कर देते हैं और ये हो गया। ये तीन अलग-अलग कॉम्बिनेशंस पे हमारा डिमांड कर्व बन गया। क्लियर है बच्चों? कोई दिक्कत, कोई परेशानी? अब आते हैं अगले पॉइंट। हमने ये तो पढ़ लिया कि इंडिविजुअल डिमांड क्या होता है, मार्केट डिमांड क्या होता है, ये सारी चीजें। अब पढ़ना है कि डिमांड पे कौन-कौन सी चीजें इफेक्ट डालती हैं, तो उससे रिलेटेड अगले टॉपिक के लिए चलते हैं फटाफट से। डिमांड फंक्शन या फिर डिटर्मिनेंट्स ऑफ डिमांड, मतलब वो आइटम्स जो किसी कंज्यूमर की डिमांड को चेंज कर देते हैं। भाई बिल्कुल सी बात है, सिंपल सी बात है, आप लोगों की डिमांड भी बहुत चीजों पे इफेक्ट होती होगी, कभी मौसम पे, कभी आपकी हैबिट पे, कभी आपकी जेब पे यानी कि इनकम पे, और कभी उस कमोडिटी के प्राइस पे। तो इस तरीके से हम लोगों की डिमांड भी इफेक्ट होती है। तो आओ जरा इसको सब्जेक्टिव वे में पढ़ा जाए कि भैया कौन-कौन से फैक्टर डिमांड पे इफेक्ट डाल सकते हैं। तो हम दो पढ़ चुके हैं, इंडिविजुअल और मार्केट। ध्यान रखना, बहुत सारे इंडिविजुअल मिलके ही मार्केट को क्रिएट करेंगे, एक अकेला इंडिविजुअल नहीं करने वाला। अकेला तो अकेला हो गया। तो मार्केट के अंदर वो इंडिविजुअल ही है जो मार्केट बना रहे हैं। मतलब individual demand function automatically market demand function पे तो इफेक्ट डालने ही डालने वाला है। ये वाली बात एकदम ध्यान रखना। तो अगर इंडिविजुअल पढ़ लिया तो मार्केट तो पढ़ ही लिया, साथ में मार्केट में कुछ एडिशनल फैक्टर होते हैं, वो अभी आगे हम देखते हैं। तो कौन-कौन से फैक्टर हैं जो इंडिविजुअल डिमांड पे इफेक्ट डाल सकते हैं? पहला है बच्चों प्राइस ऑफ द कमोडिटी, जिसे कहते हैं पीएक्स। दूसरा है price of other related goods, या फिर सिर्फ रिलेटेड गुड्स भी कह सकते हो आप, उसे कहते हैं पीआर। ये इसके सिंबल्स हैं, इनसे आप इनको प्रेजेंट कर सकते हो। अगला है इनकम, जिसको आप वाई से प्रेजेंट कर सकते हो। फिर है टी, टी का मतलब taste and preferences of the consumer, कि कंज्यूमर का टेस्ट क्या है, प्रेफरेंस क्या है। और last one is future expectation या फिर एक्सपेक्टेशन। तो इसको आप ई लिखते हो क्योंकि हम यहाँ प्रेजेंट करते हैं एक्सपेक्टेशन। अरे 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 तार कहाँ हिल रहा है। Expectations of price to be near future, कि आपको क्या लगता है कि फ्यूचर में क्या प्राइस हो सकता है। दूसरा मार्केट डिमांड फंक्शन। तो मार्केट डिमांड फंक्शन में ये एक्सपेक्टेशन तो है ही है, साथ में तीन पॉइंट और ऐड किए जा सकते हैं। एन का मतलब हो गया पॉपुलेशन या फिर नंबर ऑफ कंज्यूमर कह सकते हो आप। वाईडी का मतलब हो गया डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम, मतलब मार्केट में जो लोग कंज्यूम करने जा रहे हैं उनकी इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, अमीर और गरीब में कितना गैप।
और S last one is season और वेदर। इस पे भी मार्केट की डिमांड डिपेंड करती है। गर्मियां होंगी तो गर्मियों के कपड़े का स्टॉक आ जाएगा, सर्दियां होंगी तो सर्दियों के। अब एक एक फैक्टर को डिटेल में पढ़ना बनता है क्योंकि इस पे क्वेश्चन जरूर से जरूर आता है। तो मैं आप लोगों के लिए यहां लिखना चाहता हूं very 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 important topic मेरे बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट है, पक्का एग्जाम में क्वेश्चन आपका इससे रिलेटेड आने वाला है। क्लियर है? चलो जी, पहला डिमांड फंक्शन का factor price of the commodity यानी कि पीएक्स। इसको आप क्या कह सकते हो? पीएक्स। तो सिंपल सी लॉजिकली बात भाई, आप लोगों को पता है कि अगर कोई चीज सस्ती होगी तो आप उसकी डिमांड ज्यादा कर दोगे, और अगर कोई चीज महंगी हो जाएगी तो उसकी डिमांड कम कर दोगे। तो यहां पर सिंपल सा एक रूल लग जाता है कि if price of the commodity increases then its quantity demanded decreases and vice versa, और अगर प्राइस कम हो जाएगा तो क्वांटिटी डिमांडेड इंक्रीज हो जाएगी। तो एक रिलेशनशिप निकल के आया, यहां मैं साइड में आपके लिए रिलेशनशिप लिखना चाहता हूं। तो there exist a inverse relation between price of commodity and quantity demanded. ध्यान रखना बच्चों, इनवर्स का मतलब जस्ट उल्टे एरोज जा रहे हैं, तो प्राइस बढ़ेगा तो क्वांटिटी घट जाएगी। सिंपल सा फंडा है। देखो लहसुन प्याज एग्जांपल, कारी वारी का सबका एग्जांपल ले सकते हो आप कि जब प्याज के दाम बढ़ जाते हैं तो लोग प्याज खाना कम कर देते हैं, कहते हैं जी हमने तो जी गुरु मंत्र ले लिया, हमने लहसुन प्याज सब छोड़ दिया है। टमाटर के जब दाम बढ़ जाते हैं लोग कहते हैं कि टमाटर के बीज से ना वो पथरी हो जाती है, इसलिए हमने टमाटर खाना बंद कर दिया है। तो कोई ना कोई बहाना लगा के लोग अपनी क्वांटिटी को कम कर देते हैं। तो ये जनरल सा लॉ निकल के आ गया। अगला है बच्चों इनकम ऑफ द कंज्यूमर। और इनकम ऑफ द कंज्यूमर पढ़ने से पहले नहीं, अगला है प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स। अगला है प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स जिसको कहते हैं पीआर। इसके बाद है इनकम, इनकम इसके बाद डिस्कस करेंगे। तो दूसरा पॉइंट आ गया प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स। अब ये जानने से पहले आपको ये समझना जरूरी है मेरे भाइयों कि जो रिलेटेड गुड्स हैं वो कितने तरह की होती हैं। दो तरह की होती हैं रिलेटेड गुड्स। कौन-कौन सी होती हैं बच्चों रिलेटेड गुड्स? दो तरह की। एक सब्स्टिट्यूट जो कि यहां पर लिखा ही है सब्स्टिट्यूट, और दूसरी कौन सी होती है कॉम्प्लीमेंट्री, उसको मैं अगली स्लाइड में बताऊंगा।
बट इन दोनों में डिफरेंस यही बता दिया जाए। सब्सटीट्यूट गुड्स वो गुड्स होती हैं जहां पर एक की जगह पे आसानी से दूसरे का इस्तेमाल किया जा सकता है। जैसे यहां पर एग्जांपल मैंने कोक और थम्स अप का लिया है कि अगर आपको किसी दुकान पे कोक नहीं मिल रही और आपका कोल्ड ड्रिंक पीने का मन कर रहा है, फिज वाली, माजा वाजा की बात नहीं कर रहे, माजा का सब्स्टिट्यूट हो जाएगा स्लाइस, भाई दोनों में लगभग मैंगो जूस ही होता है, ठीक है। तो कोक की जगह पे थम्स अप का आसानी से इस्तेमाल आप कर सकते हो, इसीलिए इनको कहते हैं substitute, where one commodity can be replaced in place of another easily, आसानी से आप इस्तेमाल कर सको। अब जरा इसके कॉन्सेप्ट को समझा जाए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, यहां कंफ्यूज बहुत होते हैं बच्चों, तो थोड़ा ध्यान बोर्ड पे। इस केस में आपको दो कमोडिटीज लेनी है। भाई पिछले वाले पॉइंट पे आप मेन कमोडिटी का प्राइस चेंज करने वाला लॉ पढ़ चुके हैं कि अगर हमारी कमोडिटी का प्राइस बढ़ेगा तो क्वांटिटी घट जाएगी। इस वाले पॉइंट में ना जो मेन कमोडिटी है जिसकी क्वांटिटी की बात की जाएगी उसके प्राइस को नहीं चेंज करना। प्राइस किसका चेंज करना है? अदर रिलेटेड गुड्स, मतलब मेन वाली का प्राइस सेम है फिर भी उसकी डिमांड में चेंज आ रहा है, किसकी वजह से? उससे संबंधित दूसरी वस्तु की वजह से। आओ देखते हैं। तो हमने क्या लिया, यहां पर प्राइस ले लिया बच्चों कोका कोला का, तो कोका कोला है सब्स्टिट्यूट, ये सब्स्टिट्यूट है, और हम क्वांटिटी किसकी चेक करने वाले हैं? मेन कमोडिटी की। तो क्वांटिटी किसकी चेक करने वाले हैं बच्चों? पेप्सी की। तो अगर किसी रिलेटेड गुड्स का प्राइस इंक्रीज हो जाएगा, आप बता दो कमेंट में फटाफट से, आप समझ गए होंगे। अगर कोका कोला महंगी हो जाएगी तो पेप्सी की डिमांड क्या हो जाएगी? ज्यादा हो जाएगी, नहीं हो जाएगी? क्योंकि जो कोक की सब्स्टिट्यूट के केस में आराम से पर्सन दूसरे पे सब्स्टिट्यूट हो सकता है, तो जो कोक पीने वाला है वो आसानी से किस पे शिफ्ट हो जाएगा जी? पेप्सी पे शिफ्ट हो जाएगा और वो पेप्सी की डिमांड को बढ़ा देगा। और अगर कोक सस्ती हो गई तो पेप्सी पीने वाले भी कोका कोला पीना शुरू कर देंगे और जो कोका कोला पी रहे थे वो लोग कोका कोला की डिमांड को बढ़ा देंगे। तो अगर कोका कोला का प्राइस कम हो जाता है तो पेप्सी की डिमांड कम हो जाएगी, क्योंकि पेप्सी वाले भी कोक पीना शुरू कर देंगे। तो यहां पर हम क्वांटिटी देख रहे थे पेप्सी की और प्राइस चेंज कर रहे थे उससे रिलेटेड कमोडिटी का। तो यहां से एक रिलेशन निकल के आ गया। क्या है वो relation? There exist a direct relation between, बहुत ध्यान से लिखना है इसको ताकि एग्जाम में सही से कर सको आप। डायरेक्ट रिलेशन या relationship between price of substitute good and Demand for main good, main good की डिमांड का प्राइस ऑफ सब्स्टिट्यूट से क्या इफेक्ट पड़ने वाला है। तो यहां आ गया डायरेक्ट रिलेशन, ध्यान रखने वाली बात है। अगले पॉइंट पर चले बच्चों, कॉम्प्लीमेंट्री। अब कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब क्या होता है? कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स वो होती हैं बच्चों जहां पर एक की जगह पे दूसरे का इस्तेमाल नहीं करना, यहां पर एक के साथ दूसरे का इस्तेमाल जरूरी हो जाता है। सब्स्टिट्यूट में एक की जगह पे दूसरे का इस्तेमाल आसानी से कर सकते थे, बट कॉम्प्लीमेंट्री में एक के साथ दूसरे का इस्तेमाल कंपलसरी हो जाएगा। देखो इमेज से बड़े अच्छे से एग्जाम्पल समझ में आ जाएगा। मैंने यहाँ पर फाउंटेन पेन और उसकी इंक का एग्जाम्पल लिया है और कार और उसके फ्यूल का एग्जाम्पल लिया है। मतलब अगर आप पेट्रोल वाली कार यूज करते हो तो आपको पेट्रोल खरीदना पड़ेगा, अगर डीजल वाली कार यूज करते हो तो डीजल खरीदना पड़ेगा, अगर इलेक्ट्रिसिटी वाली कार यूज करते हो तो इलेक्ट्रिसिटी का कंजम्पशन करना पड़ेगा। ये कॉम्प्लीमेंट्री है, एक के साथ दूसरी करनी ही करनी पड़ेगी। तो उस केस में क्या होता है, अब मेन कमोडिटी का प्राइस चेंज नहीं करने वाले, मतलब कार का प्राइस सेम, कार का प्राइस सेम रखने वाले हैं, लेकिन उससे जो रिलेटेड गुड्स है, उससे जो संबंधित गुड्स है, उसका प्राइस चेंज करके देखते हैं। आप बताना कि चेंज आएगा नहीं आएगा। तो हमने क्या लिया यहाँ पर, प्राइस ले लिया फ्यूल का। अब फ्यूल कुछ भी हो सकता है, कार पेट्रोल में डीजल वीजल कुछ भी आ सकता है। तो प्राइस ले लिया हमने फ्यूल का, और क्वांटिटी देख रहे हैं हम किसकी, कार की। अब फ्यूल अगर हम पेट्रोल ले लें, एक किसी का एग्जांपल लेते हैं, स्पेसिफिक हो जाते हैं थोड़ा सा। तो अगर पेट्रोल के दाम बढ़ जाएंगे बच्चों तो क्या करेगा कंज्यूमर? कंज्यूमर कार्स की डिमांड जो पेट्रोल से चल रही है उनकी डिमांड क्या कर देगा, कम कर देगा, और कोई दूसरा ऑप्शन ढूंढना शुरू करेगा, पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज करेगा, सीएनजी यूज करेगा, या फिर इलेक्ट्रिक पे जाना शुरू करेगा। लेकिन पेट्रोल के दाम बढ़ने से पेट्रोल वाली कार की डिमांड कम हो जाएगी। ऐसे ही सेम इंक का एग्जाम्पल ले सकते हो आप। यहाँ पर प्राइस इंक का लेते हैं और क्वांटिटी किसकी लेते हैं, पेन की ले लेते हैं। तो अगर फाउंटेन पेन की इंक बहुत महंगी हो जाएगी तो क्या होगा, लोग फाउंटेन पेन यूज करना बंद कर देंगे। और ऐसा ही हुआ, जब इंक्स महंगी होना शुरू हो गई तो फाउंटेन पेन का इस्तेमाल कम हो गया, लोग बॉल पेन्स वगैरह यूज करना शुरू करने लग गए। और उसमें खैर और भी रीजंस थे, उनको कांस्टेंट मानते हैं, वहां इंक बहने वहने का खतरा था, कपड़े खराब होते थे लोगों के, एटसेट्रा एटसेट्रा। और अगर फ्यूल सस्ता हो गया, मतलब पेट्रोल के दाम गिर गए बहुत सस्ता, सपोज करो इंडिया में पेट्रोल हो जाए बीस रुपए पर लीटर, तो भैया कोई नहीं खरीदेगा डीजल वाली कार, कोई नहीं खरीदेगा इलेक्ट्रिसिटी वाली कार, लोग सब के सब पेट्रोल कार, क्योंकि चलाने में जो मजा आता है वो पेट्रोल कार में ज्यादा मजा आता है। तो पेट्रोल कार की डिमांड क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। तो यहां पर रिलेशन क्या आया, इनवर्स रिलेशन है ना। एरो जब अपोजिट डायरेक्शन में हो तो कैसा रिलेशन होगा मेरे बच्चों? इनवर्स रिलेशन। किस किस के बीच में? Between price of complementary good and demand या quantity demanded for main good. बात समझ में आ गई? अगले पॉइंट पर चलें। दूसरा पॉइंट मैं इनकम कह रहा था, तीसरा पॉइंट है इनकम। तो अगला पॉइंट है बच्चों इनकम ऑफ द कंज्यूमर। लेकिन इनकम ऑफ द कंज्यूमर समझने से पहले आपको समझना जरूरी है कि जो इनकम है ना वो अलग-अलग गुड्स पे अलग-अलग तरह का इफेक्ट डालती है। भाई ये गुड्स क्या होते हैं? ये गुड्स दो तरह के होते हैं, आओ मैं समझाता हूं आपको। तो प-, पहले समझो आप नॉर्मल गुड और इंफीरियर गुड, ये क्या होता है बच्चों। गुड्स को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया जा सकता है। हालांकि एक तीसरी कैटेगरी भी है आपकी गिफिन गुड्स। तो गिफिन गुड्स पे क्वेश्चन आपके बहुत कम आने वाले हैं, उसके लिए मैं अलग से गिफिन पैराडॉक्स पे वीडियो बना दूंगा आप लोग के लिए। तो नॉर्मल गुड्स और इंफीरियर गुड्स, क्या डिफरेंस है दोनों में? नॉर्मल गुड्स को बोलते हैं हम गुड क्वालिटी प्रोडक्ट। क्या बोलते हैं? गुड क्वालिटी गुड्स। और इंफीरियर गुड्स को आप कह सकते हो लो क्वालिटी गुड्स। तो नॉर्मल गुड्स में ना इनकम इफेक्ट पॉजिटिव होता है। अगर किसी की इनकम बढ़ती है तो अच्छी चीजों का इस्तेमाल वो ज्यादा करना शुरू करेगा। लेकिन यहां पर इनकम इफेक्ट थोड़ा इनवर्सली इफेक्ट करता है, नेगेटिवली इफेक्ट करता है। अगर कोई अमीर होना शुरू करता है तो लो क्वालिटी की गुड्स का कंजम्पशन क्या करना शुरू कर देगा बच्चों, वो कम करना शुरू कर देगा, डिक्रीज करना शुरू कर देगा। बात समझ में आई क्या कहना चाह रहा हूं? भाई सपोज करो बढ़िया इनकम चल रही थी मेरी, बेहतरीन पैसे वैसे खूब लाखों करोड़ों रुपए कमा रहे थे हम, तो भैया फाइव स्टार होटल में खाना खा रहे हैं, अच्छी अच्छी जगह घूमने जा रहे हैं, रुक रहे हैं, लग गया कोविड, लॉकडाउन लग गया। अब इनकम क्या हो गई? डाउन हो गई इनकम। अब क्या करना पड़ेगा? अब वो सारे के सारे शौक खत्म। अब हम सीधा आ जाएंगे किस पे? नॉर्मल खान पान, एकदम सीधा, गर्म पानी भी शुरू पीना शुरू कर देंगे अब तुरंत के तुरंत ही। समझ में आ गई बात? तो नॉर्मल गुड और इंफीरियर गुड में यही डिफरेंस है कि यहां पर इनकम इफेक्ट पॉजिटिव होता है और यहां पर इनकम इफेक्ट इनवर्सली इफेक्ट करता है, चेंज करता है कंज्यूमर की डिमांड को। क्योंकि नॉर्मल गुड्स को गुड क्वालिटी गुड्स कहा जाता है और इंफीरियर गुड्स को लो क्वालिटी गुड्स कहा जाता है। और अगर आप मतलब डिमांड चैप्टर अगर आपको समझना है तो आप एज अ कंज्यूमर अपने आप को सोचो कि सोचो कि मैं कंज्यूमर हूं, एज्यूम कर लो कि भाई मैं कंज्यूमर हूं। अब कोई लो क्वालिटी गुड्स है, ठेली पटरी का सामान है, तो मेरी इनकम बढ़ेगी तो पटरी पे जाके सामान खरीदूंगा क्या मैं? नहीं खरीदूंगा, मैं तो सीधा शोरूम जाके सामान खरीदूंगा। तो जब आपकी इनकम बढ़ती है ना, तो इंफीरियर गुड्स की, लो क्वालिटी गुड्स की आप डिमांड बढ़ाने की जगह कम कर दोगे, उल्टा चलोगे। लेकिन नॉर्मल गुड्स के केस में इनकम बढ़ने पे आप उसकी डिमांड ज्यादा करना शुरू कर दोगे। पहले आप फाइव स्टार होटल में एक बार खाना खाते थे जब, लेकिन जब आपकी इनकम बढ़ जाएगी तो आप रेगुलर बेसिस पे जाना शुरू कर दोगे, भाई कोई फर्क नहीं पड़ता, पैसा बहुत है। समझ में आ गई बात? आओ जरा इनकम ऑफ द कंज्यूमर को समझा जाए। तो demand for normal good, normal goods में क्या सा होता है? The demand for normal goods tends to increase with increase in income and vice versa. और यहां पर demand for inferior good tends to decrease with increase in income, increase in income and vice versa. Clear है बच्चों? कोई दिक्कत कोई परेशानी यहां तक? आई थिंक कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं आई होगी। अगले फैक्टर पर चलते हैं। हमने तीन फैक्टर पढ़ लिए, अरे चार उंगली आ रही है, तीन फैक्टर पढ़ लिए। प्राइस ऑफ द, चार इसलिए क्योंकि सब्स्टिट्यूट कॉम्प्लीमेंट्री दोनों अलग अलग है। तो पहला price of the good, price of related goods और तीसरा इनकम ऑफ द कंज्यूमर। अगला कौन सा था बताओ जरा, याद है आपको? अगला है हमारा taste and preferences. Taste and preferences की वजह से भी कंज्यूमर की डिमांड पे फर्क पड़ता है। अगर किसी चीज पे आपका टेस्ट इंप्रूव हो जाए, मतलब आपको मजा आ रहा है उस चीज को कंज्यूम करने में, तो भैया प्राइस वाइस नहीं देखोगे, मतलब सेम प्राइस पे भी आप उसकी ज्यादा क्वांटिटी कंज्यूम कर दोगे विदाउट चेंज यानी प्राइस, आप उसकी क्वांटिटी कंजम्पशन बढ़ा सकते हो अगर आपको टेस्ट में मजा आ गया। कभी-कभी होता है ना, कहीं गए गोलगप्पे खाने के लिए, भैया दस रुपए गोलगप्पे देना, आया और गोलगप्पे खा के मजा आ गया, भाई साहब जरा थोड़ा सा दस की और बढ़ा दो, दस की और बढ़ा दो, कई बार तो तीस चालीस रुपए के ऐसे ही निपट जाते हैं गोलगप्पे। तो जब आपका टेस्ट बढ़ जाएगा, भाई पहले भी वो दस के तीन या दो दे रहा था, अगले वाले में दस के तीन या दो देगा, लेकिन आप कंजम्पशन उसका क्या कर रहे हो, बढ़ा दे रहे हो, क्योंकि आपका टेस्ट इनहेंस हो गया, इंक्रीज हो गया उस कमोडिटी के लिए। तो अगर टेस्ट एंड प्रेफरेंस आपका किसी कमोडिटी के फेवर में आ जाए, पॉजिटिवली आ जाए, तो आप कंजम्पशन उसका बढ़ा दोगे। और अगर टेस्ट या प्रेफरेंस आप, प्रेफरेंस फैशन वगैरह की वजह से होता है, तो ये जो टेस्ट एंड प्रेफरेंस है ना, कैन बी इन्फ्लुएंस्ड, इसको इन्फ्लुएंस किया जा सकता है। कैसे, आओ दिखाता हूं। सबसे पहले भाई साहब हमारे जो इन्फ्लुएंस कर सकते हैं आपके टेस्ट एंड प्रेफरेंस को, देखो जी, थम्स अप पियो, ये मर्दों की पहचान है। तो आपको लगा यार हम तो मर्द हैं, हम तो थम्स अप भी पियेंगे, हम तो और कुछ नहीं पियेंगे। और कैसे इन्फ्लुएंस कर सकते हैं आपके टेस्ट को, देखो जी, ये रही मैडम जी आ गई, कह रही हेल्दी खाओ।
हेल्दी खा रही है, पिज्जा खा रही हैं, कुछ पिज्जा टाइप खा रही हैं, कह रही ये खाओ, ये बड़ा अच्छा होता है, इसको खाओगे तो मेरे जैसे बन जाओगे। तो फिर आप इन्फ्लुएंस हो गए, आपका प्रेफरेंस चेंज हो गया, भाई साहब जो जैकलिन मैडम खा रही है हम तो वही खाएंगे। और कौन प्रेफरेंस कर सकता है आपका चेंज? ये देखो, इन्होंने कहा फ्लिपकार्ट फैशन वीक आ गया है, फैशन धमाका चल रहा है भैया, आज खरीदोगे तो पाँच सौ रुपये का डिस्काउंट मिलेगा पचास हज़ार रुपये का सामान खरीदने पे। आपने कहा आलिया मैडम ने कहा है, रणवीर भैया ने कहा है, तो चलेंगे और खरीद लेंगे। और कैसे कैसे इन्फ्लुएंस हो सकता है आपका टेस्ट एंड प्रेफरेंस? यहाँ पर भी इन्फ्लुएंस हो सकता है। कैसे भैया? आपको लग रहा है कि टेस्ला की गाड़ी इंडिया में आ गई है, अब तो टेस्ला ही चलाएंगे, ऑटोमेटिक कार चलाएंगे, बटन दबा के सो जाएंगे, सीधा घर पहुंच जाएंगे, ऑटोमेटिक लगा के एकदम सिस्टम। तो ऐसे भी आपका टेस्ट एंड प्रेफरेंस पे फर्क किया जा सकता है। एडवर्टाइजमेंट के थ्रू, इन्फ्लुएंस के थ्रू आपके टेस्ट एंड प्रेफरेंस को चेंज किया जा सकता है। अगला टेस्ट एंड प्रेफरेंस है हमारा कल्चर। इंडिया एक ऐसा कंट्री है जहां पर बहुत सारे कल्चर पाए जाते हैं। भाई साहब सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है हमारी। तो इंडिया के अंदर अलग-अलग एरिया में अलग-अलग कल्चर है, तो कल्चर के हिसाब से डिमांड अलग होती है। कहीं पर किसी चीज की डिमांड ज्यादा है और कहीं पर दूसरी चीज की डिमांड ज्यादा है। तो टेस्ट एंड प्रेफरेंस से भी डिमांड इफेक्ट हो सकती है। एग्जाम्पल है change in fashion, advertisement, climate, नई नई इन्वेंशन हो गई, ये इन्वेंशन का एग्जाम्पल में डाल सकते हो आप, या फिर आपके कस्टम और ट्रेडिशन की वजह से भी डिमांड चेंज हो सकती है सेम प्राइस पे। यहां पर प्राइस को चेंज नहीं कर रहे, उसके अलावा भी चेंज हो सकती है। अगला है बच्चों एक्सपेक्टेशन, है ना, आ जाओ अगले वाले पे, फ्यूचर एक्सपेक्टेशन। अब इस प्यारे से भाई को लग रहा है कि फ्यूचर में ना किसी चीज का प्राइस बढ़ने वाला है, तो अभी क्या होगा, अभी प्रेजेंट में आप उसकी डिमांड बढ़ा दोगे। जो मैंने टमाटर प्याज का एग्जाम्पल लिया था उसी का एग्जाम्पल ले लो आप फटाफट से कि भाई अगर आपको ये खबर मिल गई कि बाजार में टमाटर महंगा होने वाला है, या सबसे अच्छा कई बार न्यूज में आता है कि कल से पेट्रोल के दाम पांच रुपए पर लीटर बढ़ जाएंगे, तो आप क्या करते हो, छोटी सी बाइक है आपके पास, छोटी सी गाड़ी है, लेकिन आप तुरंत पहुंच जाओगे पेट्रोल पंप, भैया टैंक फुल कर दे। तो मतलब आपको ये अंदाजा लगा कि कल दाम बढ़ने वाले हैं और आपने आज ही सेम प्राइस पे जाके उसकी डिमांड बढ़ा दी। तो if consumer is expecting any rise in future in the price, तो if consumer is expecting for rise in price in near future, अगर उसको ऐसा लग रहा है तो वो क्वांटिटी डिमांडेड क्या कर देगा बच्चों, इंक्रीज कर देगा। और अगर उसको लग रहा है कि फ्यूचर में प्राइस डाउन होने वाला है तो क्वांटिटी डिमांडेड क्या कर देगा, अभी कह देगा भाई साहब अभी कंज्यूम नहीं करते, अभी कल परसों में दाम गिर जाएगा तब कंज्यूम करा जाएगा। इसका एग्जाम्पल हो सकता है बच्चों घर। जब आपको लगता है कि प्रॉपर्टी के रेट गिरने वाले हैं तो प्रेजेंट में आप प्रॉपर्टी की डिमांड कम करना शुरू कर दोगे, सोचोगे भाई जब रेट गिर जाएँगे तब उस घर को खरीदा जाएगा। या फिर आपको लगता है कि फ्यूचर में दाम बढ़ने वाले हैं तो अभी आप क्या कर दोगे, उसकी कंजम्पशन बढ़ा दोगे, क्योंकि आपको फ्यूचर में बेनिफिट मिलेगा ही मिलेगा उसके दाम बढ़ने से। तो ये हमारे कंज्यूमर की एक्सपेक्टेशन पे डिपेंड करता है। लेना चाहे स्क्रीनशॉट तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप फटाफट से। चलो जी, यहाँ तक हमने पढ़ लिए इंडिविजुअल डिमांड फंक्शन। अब बात करते हैं मार्केट डिमांड फंक्शन कि मार्केट पे कैसे इफेक्ट डाल सकता है कोई <clears throat> फैक्टर। पहला फैक्टर क्या था, पॉपुलेशन या नंबर ऑफ कंज्यूमर। सिंपल सा फंडा है भाई, अगर किसी मार्केट में नंबर ऑफ कंज्यूमर ज्यादा हो जाएँगे तो डिमांड क्या हो जाएगी वहाँ की ज्यादा, क्योंकि ज्यादा लोग कंज्यूम करने पहुँच जाएँगे। और अगर किसी मार्केट में नंबर ऑफ कंज्यूमर्स कम हो जाते हैं तो in comparison to other market वहाँ की डिमांड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो अगर नंबर ऑफ कंज्यूमर्स बढ़ते हैं तो डिमांड बढ़ जाती है, नंबर ऑफ कंज्यूमर्स कम होते हैं तो डिमांड कम हो जाती है। तो सिंपल सा फंडा यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है। With the increase in population and decrease in population demand effect होती है। पॉपुलेशन बढ़ेगी तो डिमांड बढ़ जाएगी। देखो जब पॉपुलेशन ज्यादा होगी तो डिमांड ज्यादा हो जाएगी और कम होगी तो डिमांड कम हो जाएगी। तो यहाँ कुछ खास लिखने की जरूरत मुझे महसूस हो नहीं रही है। अगले पॉइंट पे चलते हैं बच्चों, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम। इसको मैं समझाता हूँ। क्या मैंने इसके लिए आपके लिए एक हाँ अलग स्लाइड भी दे रखी है, तो मैं इसको समझाऊँगा। पहले मैं आपको यहाँ चार्ट से समझा देता हूँ और यहीं पे समझ में आ जाएगा <clears throat> कि भाई दो मार्केट है। एक मार्केट ऐसी है जहाँ पर हर पर्सन के पास ना बराबर बराबर पैसा है, इक्विवेलेंट डिस्ट्रीब्यूशन है। मतलब यहाँ पर ना कोई बहुत अमीर नहीं है, कोई बहुत गरीब नहीं है। और एक दूसरी मार्केट है जहाँ पर एक भाई साहब हैं एकदम गुंडे टाइप के, सारा पैसे पे कुंडली मार के बैठे हुए हैं और बाकी जनता है उसके पास पैसा कम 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 कम, इनके पास तो बेचारे के पास कुछ भी नहीं है, टूटा फूटा है पड़ा हुआ है। तो इस मार्केट में डिमांड ज्यादा होगी या इस मार्केट में डिमांड ज्यादा होगी? बिल्कुल सही आंसर आप दोगे अगर कमेंट कर रहे हो तो। आपके दिमाग में आंसर आ चुका है कि भाई जहाँ पर हर आदमी के पास लगभग बराबर पैसा होगा वहाँ हर कोई अपनी डिमांड्स को पूरा कर सकता है, उसके पास परचेजिंग पावर है, तो इस वाली मार्केट में डिमांड ज्यादा होगी और इस वाली मार्केट में डिमांड कम होगी, क्योंकि यहाँ पर ये तो अपने कंजम्पशन कर ही नहीं पाएगा और इसके पास इतना पैसा है कि वो खर्च नहीं कर पा रहा। तो when distribution of income is equal या फिर इक्विलैटरल ऐसा कह सकते हो, तो डिमांड हाई होती है। हम यहाँ पर लिख लेते हैं when distribution of income is equal, या फिर ऐसा कह सकते हो आप, less gap between rich and poor. जब अमीर और गरीब के बीच में गैप कम होगा तो डिमांड कैसी होगी वहां पर? हाई होगी, ज्यादा होगी, ज्यादा लोग कंजम्पशन कर पाएंगे। और वाइसा वर्सा, जहां पर रिच और पुअर के बीच में गैप बहुत ज्यादा होगा तो वहां की डिमांड कम हो जाएगी बच्चों। यहां तक हमने पढ़ लिया। अगला पॉइंट क्या है बच्चों? सीजन और वेदर। सीजन और वेदर पे भी डिमांड इफेक्ट करती है। भाई गर्मी आ रही है तो हमारा मन करेगा आइसक्रीम खाने का, कोला खाने का, आराम से खाएंगे, मस्त एकदम गर्मी भगाएंगे। भाई सर्दियां हैं तो मैडम एकदम पैक होके चलती हैं, एकदम टोपा टोपी पहन के एकदम, और जहां गर्मी आई वहीं सारा फैशन इनका शुरू हो जाता है एकदम। ऐसे ही ये वुलन क्लोथ्स की डिमांड सर्दियों में बढ़ जाएगी और बरसात के टाइम पे छाते की डिमांड बढ़ जाएगी। तो जैसा सीजन होगा, जैसा वेदर होगा बच्चों, वैसी डिमांड क्रिएट हो जाएगी। तो जिस सीजन का टाइम है उस कमोडिटी की डिमांड ज्यादा हो जाएगी। हमने सारे के सारे फैक्टर्स पढ़ लिए। कौन कौन से फैक्टर थे एक बार रिवाइज कर लें फटाफट से। Price of the commodity, price of related goods, income of the consumer, taste and preferences और फ्यूचर एक्सपेक्टेशन। इंडिविजुअल डिमांड हो गई, मार्केट डिमांड, मार्केट में इंडिविजुअल वाले होते ही होते हैं। मार्केट डिमांड में क्या आ जाएगा? पहला पॉपुलेशन, दूसरा डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम, तीसरा सीजन एंड वेदर। और भी बहुत सारे फैक्टर्स बना सकते हो आप, बट इतने आपके लिए सफिशिएंट हैं जो आपके सिलेबस में। अब एक और ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसपे पक्का क्वेश्चन आने वाला है, क्या है वो टॉपिक? आ जाओ जी, जज साहब वाला टॉपिक। क्या है टॉपिक बच्चों? लॉ ऑफ डिमांड, मांग का नियम। मांग का नियम कैसे काम करता है? तो जो पहला वाला फैक्टर था वहीं से मांग का नियम निकल के आता है। पहले वाले फैक्टर में क्या था? प्राइस ऑफ द कमोडिटी। वही मांग का नियम है बच्चों। मांग का नियम कहता है अदर थिंग्स बीइंग कांस्टेंट, मतलब जितने भी हमने अभी फैक्टर पढ़े थे उसमें पहले वाले को तो साइड में रखो, बाकी सबको कांस्टेंट मान लो। मतलब बाकी किसी फैक्टर में कोई चेंज नहीं आने वाला, सिर्फ और सिर्फ प्राइस में चेंज आने वाला है। इसको बोलते हैं सिट्रस पैरिबस, लैटिन का वर्ड है और इसका मतलब होता है अंग्रेजी में अदर थिंग्स बीइंग कांस्टेंट, मतलब प्राइस के अलावा बाकी सब चीजें कांस्टेंट मान ली। अब लॉ ऑफ डिमांड बनाते हैं। अब लॉ ऑफ डिमांड कहता है सब कुछ कांस्टेंट रखो, अगर प्राइस बढ़ेगा तो क्वांटिटी डिमांडेड कम होगी और अगर प्राइस कम होगा तो क्वांटिटी डिमांडेड ज्यादा हो जाएगी बच्चों। तो ये रहा हमारा मांग का नियम। उसी टेबल के हिसाब से एक डायग्राम बन सकता है।
लॉ ऑफ Demand। तो law of Demand states that other things remaining constant. अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ले तो क्या-क्या आंसर लिखना है, मैं बीच-बीच में हट जाऊंगा, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, क्योंकि ये लैंग्वेज अगर आप लिख के आते हो एग्जाम में बच्चों तो आपको पूरे में से पूरे नंबर मिलने वाले हैं। तो लॉ ऑफ Demand की पहले आप लिखोगे डेफिनेशन, ये वाली। मैं हट रहा हूं जरा स्लाइड से ताकि आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकें। ले लो फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लिया। तो law of Demand states that other things remaining constant, quantity demanded of a commodity increases with the fall in the price and vice versa. पूरी लाइन लिख दी हमने, वाइस वर्सा नहीं डालना, यहां पर पूरा लिखना है। और फिर दिखाएंगे कि ये इनवर्स रिलेशनशिप शो करता है प्राइस और Demand फॉर कमोडिटी में। फिर बनाएंगे छोटी सी टेबल जिसमें प्राइस घटेगा तो क्वांटिटी बढ़ जाएगी, और ये डायग्राम, और जब प्राइस बढ़ेगा तो क्वांटिटी घट जाएगी, और ये डायग्राम वही डायग्राम है, उसी को मैंने यहां पर दिखा दिया है और उस डायग्राम की एक्सप्लेनेशन यहां पर दिखानी है। आप इसको ऐसे करके और इस एरो को ऐसे करके भी दिखा सकते हो कि प्राइस घटने पे क्वांटिटी बढ़ जाती है और प्राइस बढ़ने पे क्वांटिटी घट जाती है। ऐसे एरोज का आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो इधर का भी आप स्क्रीनशॉट ले लो कि टेबल और डायग्राम को कैसे प्रेजेंट आपको करना है बच्चों। आई थिंक ले लिया आपने स्क्रीनशॉट। आगे चलते हैं बच्चों, assumptions of the law of Demand. Law of Demand की एजम्पशन, एजम्पशन वही है, अदर थिंग्स बीइंग कांस्टेंट, मतलब प्राइस के अलावा बाकी फैक्टर्स मैंने यहां पर लिख दिए हैं। वो फैक्टर क्या मान के चलते हैं हम, कांस्टेंट। तो इसका भी स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। अदर थिंग्स रिमेनिंग कांस्टेंट, जिसमें हमने कंज्यूमर की इनकम, रिलेटेड गुड्स, ये सब चीजें क्या मानी है यहां पर, कांस्टेंट मान के चल रहे हैं। एक्सपेक्टेशन वगैरह सब कांस्टेंट मान ली हमने। अब आते हैं अगले पॉइंट पे, स्लोप ऑफ Demand कर्व। जो Demand कर्व हम बना रहे थे बच्चों अभी तक, वो Demand कर्व कुछ इस तरीके से बन रहा था हमारा, ऐसे नीचे की तरफ। तो ये नीचे की तरफ क्यों जा रहा है? Demand कर्व कभी ऊपर की तरफ क्यों नहीं जाता? ऐसा डायरेक्शन क्यों नहीं होती, ऐसी क्यों होती है? उसके कुछ रीजंस। तो ये तीन नंबर में क्वेश्चन आ सकता है। अब तीन नंबर में कंटेंट मैंने आपके लिए बहुत सारा अरेंज कर दिया है, आपको जितने पॉइंट्स याद हो आप उसमें से एक दो पॉइंट लिख सकते हो। अगर छह नंबर में आ गया तो समझ जाना कि टीचर ना थोड़ा जिद्दी है आपका, फिर आपको सारे पॉइंट लिखने पड़ेंगे। ठीक, तो क्यों ये लॉ ऑफ Demand काम करता है, why law of Demand works, इसकी बात करते हैं। सबसे पहला रीजन, जिस जिसने कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की ऑर्डिनल अप्रोच वाली वीडियो वन शॉट नहीं देखी है वो देख लो, आपको ये वाला पॉइंट समझ में आ जाएगा ऐसे ही एकदम। तो फटाफट से जाओ और कंज्यूमर इक्विलिब्रियम का वन शॉट देखो, वहां पर मैंने बताया है what is the meaning of law of diminishing marginal utility. और अगर नहीं देखी है अभी तो अब यहीं सुन लो जरा थोड़ा सा इसके बारे में, बाकी वहां सब कुछ बताया गया है। तो लॉ ऑफ डीएमयू की वजह से Demand कर्व जो है वो नीचे की तरफ जा रहा होता है, क्योंकि अगर Demand कर्व ऊपर की तरफ जाएगा तो क्या रिप्रेजेंट करेगा, आओ मैं जरा दिखाना चाहता हूं आपको। यहां प्राइस रखा, यहां क्वांटिटी।
और ऐसा डिमांड कर्व अगर बनाते हैं तो ये क्या रिप्रेजेंट करेगा कि प्राइस बढ़ रहा है तो क्वांटिटी भी बढ़ जाएगी, प्राइस और बढ़ेगा क्वांटिटी और बढ़ जाएगी। बट ये पॉसिबल नहीं है। क्यों नहीं है? Law of DMU. Law of DMU ये कहता है कि अगर आप किसी कमोडिटी का लगातार कंजम्पशन करते हो तो हर अगली यूनिट से जो आपको सेटिस्फेक्शन मिलने वाली है वो घटती चली जाएगी, घटती चली जाएगी। As we consume more and more units of a commodity, the additional utility derived from each successive unit goes on diminishing. अब अगली यूनिट कंज्यूम करने से आपको मजा कम आ रहा है, सेटिस्फेक्शन आपको कम हो रही है, तो क्या कभी आप अगली कंजम्पशन के लिए ज्यादा प्राइस देने को तैयार हो गए? नहीं। इसी वजह से कंज्यूमर डिमांड कर्व जो है वो डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है, मतलब कंज्यूमर अगली यूनिट तभी खरीदने को तैयार होता है जब उसका प्राइस कम होता है। इसीलिए कंज्यूमर के दिमाग में सेट होती है वाली बात कि चीज का दाम घटेगा तो अपनी सेटिस्फेक्शन बढ़ेगी, तभी हम कंजम्पशन ज्यादा करेंगे, वरना हम नहीं करेंगे ज्यादा। इसीलिए लॉ ऑफ डिमांड काम करता है। तो पहला पॉइंट क्लियर हो गया। दूसरे पॉइंट पे आते हैं बच्चों। एक बार जरा इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले सकता हो, स्क्रीन बार बार खाली कर देता हूं मैं इसलिए, नहीं तो आपका हर स्क्रीनशॉट में मेरा बड़ा सा शरीर आता रहेगा। दूसरा है इनकम इफेक्ट। ये क्या कहता है? ये कहता है कि अगर किसी कमोडिटी का प्राइस गिर जाता है बच्चों, मैं यहां पर दिखाना चाहता हूं आपको, मैंने अगली स्लाइड खाली छोड़ी आपको समझाने के लिए। इनकम इफेक्ट, अरे इफेक्ट में एफ ठीक से आया नहीं, लाओ दोबारा लिख देते हैं spelling. Income effect, income effect कैसे काम करता है? सपोज करो कोई चीज का प्राइस, आप किसी कमोडिटी एक्स की बात कर रहे हैं, उसका प्राइस दस रुपया है, तो आप उसकी दस यूनिट खरीदते हो, दस रुपए के हिसाब से आपने उसकी दस यूनिट खरीदी तो आपका खर्चा कितना हो गया? सौ रुपए। लेकिन उसी चीज का प्राइस हैवी डिस्काउंट के चलते पांच रुपए का हो गया। अब वही दस यूनिट खरीदने के लिए अब आपके सिर्फ पहले सौ रुपए खर्च हो रहे थे, अब सिर्फ पचास रुपए खर्च होंगे। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब साफ-साफ ये बनता है बच्चों, दिमाग लगाओ, कि पहले आपकी इनकम का सौ रुपए खर्च हो रहा था, अब आपकी इनकम का पचास खर्च हो रहा है। इनडायरेक्टली आपके पचास रुपए बढ़ रहे हैं, तो कंज्यूमर की रियल इनकम बढ़ जाती है। इसे कहते हैं इनकम इफेक्ट। तो जब कंज्यूमर की इनकम बढ़ जाएगी तो कंज्यूमर दाम घटने पे उस कमोडिटी का ज्यादा कंजम्पशन करने लग जाएगा। भाई सपोज करो ना, किसी दुकान पे आप गए चॉकलेट खरीदने के लिए या आइसक्रीम खरीदने के लिए, पहले आइसक्रीम पचास रुपए की मिलती थी, अब गए तो उसने कह दिया आज मेरा बर्थडे है, आज फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट है। आपको कह रहे तो फिर भैया पैसे तो मैं लाया हूं, ऐसा करते दो आइसक्रीम दे दे, तो प्राइस गिरा और आपने कंजम्पशन बढ़ा दी। तो दैट इज द रीजन कि हमारा लॉ ऑफ डिमांड काम करता है और इस इनकम इफेक्ट की वजह से भी काम करता है। अगला पॉइंट है बच्चों, आ जाओ जी, सब्सटीट्यूशन इफेक्ट, या फिर दूसरा एक और इसका पार्ट है नंबर ऑफ कंज्यूमर, दोनों आपस में रिलेटेड है। मैं समझाना चाहता हूं आपको सब्सटीट्यूशन इफेक्ट कैसे काम करता है। भाई आपकी एक कमोडिटी है, उसका प्राइस कम हो गया, तो उसका अगर कोई सब्सटीट्यूट होगा तो ये काम करेगा तभी जब दो कमोडिटी सब्सटीट्यूट होंगी। जिस कमोडिटी का कोई सब्सटीट्यूट अवेलेबल नहीं है, अगर किसी कमोडिटी का कोई सब्सटीट्यूट अवेलेबल नहीं है तो सब्सटीट्यूशन इफेक्ट नहीं काम करेगा उस पर, ध्यान रखना। तो सब्सटीट्यूशन इफेक्ट काम करेगा दो सब्सटीट्यूट्स पे। तो अगर एक सब्सटीट्यूट सस्ता हो गया तो जो इस वाले सब्सटीट्यूट को लोग कंज्यूम करने वाले थे वो जाके फटाफट से इसका यूज करना शुरू कर देंगे, तो इसकी कीमत घटने पे इसकी डिमांड बढ़ जाएगी। सिंपल सा लॉजिक लग गया। बात समझ में आई, कॉन्सेप्ट समझ में आया? क्योंकि कॉन्सेप्ट भाई साहब, कॉन्सेप्ट ही असली चीज है, कॉन्सेप्ट इज पावर। अगर आपने कॉन्सेप्ट समझ लिया तो आप आंसर यूं लिख पाओगे, आपको इस चीज को करने की जरूरत, याद करने की, रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वीडियो देख के ही आपको सब कुछ समझ में आ जाने वाला है बच्चों। दूसरा है नंबर ऑफ कंज्यूमर। अगर आपको पता लग जाए कि यार उस वाले दुकान पर ना सस्ता मिलता है सामान, तो आप क्या करोगे, अपने दुकान वाले से कह दोगे भाई सस्ता दे रहा तो दे, वरना मैं जा रहा हूँ सीधा वहां पर। तो अगर किसी कमोडिटी का प्राइस कम हो जाता है तो दूसरे मार्केट के कंज्यूमर भी आपकी मार्केट में एंटर करना शुरू कर जाएंगे और प्राइस कम होने पे क्वांटिटी डिमांडेड बढ़ जाएगी। तो नंबर ऑफ कंज्यूमर्स भी मूव कर जाते हैं, जिसकी वजह से क्वांटिटी डिमांडेड बढ़ जाती है। समझ में आ गई बात? इस वाले का स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो आप ले सकते हैं। बहुत बढ़िया, यहां तक हमने कवर कर लिया। एक और पॉइंट आता है इसका, डिफरेंट यूजेस ऑफ कमोडिटी। ये भी बहुत ध्यान से समझिए। अगर कोई कमोडिटी है जिसका बहुत जगह पे इस्तेमाल हो सकता है, जैसे फ्यूल ले सकते हो आप, इलेक्ट्रिसिटी ले सकते हो, और सबसे अच्छा एग्जांपल ले सकते हो मिल्क। मिल्क एक ऐसी चीज है जिससे बहुत कुछ बनता है भाई। इससे आप दही भी बनाते हो, इससे आप घी भी बनाते हो, हिंदी में लिख देते हैं। इससे आप चीज बनाते हो, चीज को इंग्लिश में लिखते हैं, वरना आप चीज समझ जाओगे तो चीज लाजवाब वाला। और इससे आप पनीर बनाते हो, पनीर को हिंदी में लिख देते हैं भैया, ठीक है। तो बटर बनाते हैं इससे, और एक मिठाइयाँ स्वीट्स बनती हैं इससे। तो इससे कर्ड बनता है, इससे घी बनता है, इससे चीज बनता है। चीज और पनीर तो एक ही चीज हो गई। अच्छा, चीज को इंग्लिश में लिख दिया, पनीर को हिंदी में लिख दिया है। और ये बटर चीज वाला चीज भी हो सकता है, चीजी स्लाइस वगैरह, चीजी स्लाइस भी बन जाती हैं बच्चों इससे।
ठीक है, तो ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जहां पर दूध का इस्तेमाल हो सकता है। अगर दूध का प्राइस बच्चों कम हो जाएगा तो ये सब चीजें सस्ती हो जाएंगी, नहीं हो जाएंगी, सबका प्राइस कम हो जाएगा। अब इन सब के प्राइस कम होने की वजह से इनकी डिमांड बढ़ेगी। बहुत सारे लॉ पढ़ चुके हैं हम यहाँ पर, बहुत सारे रीजंस पढ़ चुके हैं। अब जब इसकी डिमांड बढ़ेगी तो कंज्यूमर्स, दूध वाला, मिठाई वाला, पनीर वाला, घी वाला, हर कोई ज्यादा दूध खरीदना पसंद करना शुरू कर देगा। तो अगर एक कमोडिटी का जिसका बहुत सारा यूज है, अगर उसका प्राइस कम हो जाए तो अचानक से उसकी डिमांड बहुत तेज बढ़ जाती है। तो अगर किसी कमोडिटी का डिफरेंट यूजेस है तो उसकी डिमांड ज्यादा हो जाएगी प्राइस चेंज होने से, या कम भी हो सकती है, अगर महंगा हो जाएगा तो कम भी हो जाएगी, दोनों इफेक्ट काम करेंगे। लेकिन अगर किसी कमोडिटी का डिफरेंट यूज नहीं है, सिर्फ वो एक ही चीज में इस्तेमाल हो सकती है, सॉल्ट ले सकते हो आप इसका, तो बहुत डिफरेंट यूजेस नहीं है इसका, एक ही चीज के लिए काम होगा बस, नमकीन करने के लिए किसी चीज को, तो या कुछ रेयर मेडिसिन वगैरह होगी, दवाई उसी टाइम पे यूज होगी आपकी जब आप बीमार पड़ोगे, तो ऐसी चीजों का जो यूज होता है ना उस पर ज्यादा फर्क नहीं पड़ता उसके प्राइस चेंज होने से। डिफरेंट यूजेस से ज्यादा फर्क पड़ेगा और कम यूजेस से कम फर्क पड़ेगा उसकी क्वांटिटी पे। ये कॉन्सेप्ट मैं आपको इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड में पढ़ाऊंगा। तो हमने ये रीजंस पढ़ लिए। अब बच्चों क्या डिमांड चेंज हो सकती है, पढ़ लिया। अब अगर डिमांड चेंज होती है तो उसके डायग्राम को कैसे बनाया जाएगा, और जो डिमांड चेंज हो रही है क्या उसके कुछ टाइप्स भी हैं? देखो जी उसके टाइप्स पे चलते हैं। तो अगला पॉइंट है, अगला टॉपिक है हमारे लिए change in quantity demanded and change in demand. क्या ये दोनों अलग-अलग बातें हैं? बिल्कुल भैया, चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड अलग चीज है और चेंज इन डिमांड अलग चीज है। आओ देखें जरा अगला टॉपिक क्या है। हाँ वही है, change in quantity demanded and change in demand. क्या फर्क है इन दोनों में? तो मैं आपको यहां पर समझाना चाहूंगा। चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड का मतलब है सिर्फ और सिर्फ डिमांड कर्व पे मूवमेंट हो रही है। तो चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड या फिर movement along the same demand curve, along the same, ये भी ले सकते हो, along demand curve, along the same, मतलब डिमांड कर्व एक ही रहने वाला है, वो नहीं चेंज होने वाला। और चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड का मतलब क्या होता है कि पूरा का पूरा डिमांड कर्व ही चेंज हो गया। चेंज इन डिमांड कर्व, पूरा का पूरा कर्व ही चेंज हो गया। तो अगले वाले में पढ़ाएंगे चेंज इन डिमांड को, अगले वाले पॉइंट में, स्लाइड में। तो change in quantity demanded happens only due to change in price. ये सिर्फ और सिर्फ किसकी वजह से होता है? Due to चेंज इन प्राइस, अगर प्राइस में चेंज आया तो उसकी वजह से जो क्वांटिटी में चेंज आएगा उसे बोलते हैं चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड या movement along the demand curve. ये बच्चों दो तरह का हो सकता है और इसके अंदर डिमांड कर्व पे या तो अपवर्ड मूवमेंट होती है या फिर डाउनवर्ड मूवमेंट होती है। यहां अपवर्ड लिखा हुआ है, डाउनवर्ड भी हो सकती है। समझ में आ गई बात? तो ये दो तरह के होते हैं, उनके नाम क्या होते हैं आओ एक एक करके समझाते हैं। पहला है एक्सटेंशन या फिर एक्सपेंशन, दोनों वर्ड यूज कर सकते हो आप। एक्सटेंशन ऑफ डिमांड भी कह सकते हो और एक्सपेंशन ऑफ डिमांड भी कह सकते हो। ये कब होगा? जब किसी कमोडिटी का प्राइस कम होगा तो हम उसकी क्वांटिटी 100 से बढ़ा के कितनी कर दे रहे हैं, 150 कर दे रहे हैं। इसे कहते हैं extension of demand. When price of the commodity decreases then its quantity demanded increases. पहले 100 क्वांटिटी थी, अब 150 हो गई है। डायग्रामेटिकली देखना चाहो बच्चों तो ये डायग्रामेटिकली देख सकते हो, और यहां पर मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है कि टेबल में क्या लिखा है हमने। जब प्राइस 10 था तो क्वांटिटी 100 थी, और जब प्राइस 9 हो गया तो क्वांटिटी 150 हो गई। ये सारा कंटेंट इसलिए दिया हुआ है ताकि आप लोग एग्जाम में आंसर इसी तरीके से लिखो, इसीलिए मैं बार-बार हट जा रहा हूं ताकि आप स्क्रीनशॉट ले सको प्रॉपर तरीके से। तो ये आपने स्क्रीनशॉट ले लिया यहाँ पर। अगला देखो, जब ये डायग्राम आएगा तो डायग्राम को कैसे एक्सप्लेन करना है, इस वाले तरीके से। मैं डायग्राम की तरफ जा रहा हूँ, फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लें आप कि अगर प्राइस गिरता है, रेड पेन ले लिया जाए अब, अगर प्राइस गिरता है तो क्वांटिटी डिमांडेड बढ़ जाती है, तो इससे एक्सप्लेन कर सकते हो। अब ये हो गया एक्सपेंशन या फिर एक्सटेंशन। कॉन्ट्रैक्शन कैसा होता है, जस्ट इसका उल्टा होगा। यहां पर हम इस तरफ से इस तरफ को जा रहे हैं और कॉन्ट्रैक्शन में इधर से इधर को जाएंगे। देखो अगले डिमांड कर्व, कॉन्ट्रैक्शन क्यों होता है? जब किसी कमोडिटी का प्राइस बढ़ जाए, यहां 9 से बढ़ के 10 हो गया तो क्वांटिटी 150 से गिर के 100 हो गई, इसे कहते हैं कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डिमांड। बच्चों क्लियर है? अब इस कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डिमांड को कैसे प्रेजेंट कर सकते हैं हम? ये रहा डायग्राम। जब आप इस वाले पॉइंट से इस वाले पॉइंट पर शिफ्ट हो जाओ, मतलब प्राइस बढ़ गया तो क्वांटिटी कम हो गई, that is called contraction of demand. Clear है? इस वाले पॉइंट से इस वाले पॉइंट पे आ गए। क्लियर है बच्चों? बहुत बढ़िया। इसको एक्सप्लेन कर लो फटाफट से, स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आप एग्जाम में लिख सको। अब आता है चेंज इन डिमांड। अभी हमने चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड पढ़ा, अब चेंज इन डिमांड कब होगा? चेंज इन डिमांड तब होगा जब प्राइस के अलावा बाकी सारे फैक्टर्स में चेंज आए। और ये कब होगा? जब सिर्फ प्राइस में चेंज आए और बाकी सारे के सारे फैक्टर क्या मान के चले हम, कांस्टेंट मान के चले, उनमें कोई चेंज ना आए। तो अब आ गए हम चेंज इन डिमांड, या फिर इसको कह सकते हो आप शिफ्ट ऑफ डिमांड कर्व भी कह सकते हो बच्चों।
यहां पर डिमांड कर्व में शिफ्ट हो जाता है। तो शिफ्ट दो तरीके से हो सकता है, या तो इंक्रीज इन डिमांड या फिर डिक्रीज इन डिमांड। वहां पर मूवमेंट अपवर्ड या डाउनवर्ड हो रही है। देखो आप जरा फटाफट से, ये अपवर्ड मूवमेंट है और इससे पिछले वाले में क्या था, डाउनवर्ड मूवमेंट है। बट इनमें क्या होगा, इनमें या तो राइटवर्ड मूवमेंट होगी या फिर लेफ्टवर्ड मूवमेंट होगी। आओ जरा हम समझते हैं कैसे होगा ये वाला। तो बच्चों हमने एक एग्जांपल लिया यहाँ पर कि अगर प्राइस किसी कमोडिटी का 10 है, यहाँ वो गलती से जीरो टाइप हो गया था कि 10 थी कीमत और 10 ही है, मतलब प्राइस में कोई चेंज नहीं आया, फिर भी क्वांटिटी में चेंज आ गया। ये सिचुएशन होगी कब की, ये सिचुएशन होगी इंक्रीज इन डिमांड की, मतलब सेम प्राइस पे ही प्राइस जितना था 10 था पहले और 10 ही है, बट क्वांटिटी क्या हो गई, 100 से 150 हो गई। इसे कहेंगे इंक्रीज इन डिमांड। और डायग्राम कैसा बनेगा, आओ जरा, ऐसा डायग्राम बनेगा। जब प्राइस में कोई चेंज नहीं आया फिर भी क्वांटिटी इस वाले पॉइंट से इस वाले पॉइंट पे शिफ्ट हो गई, इसे कहा जाएगा चेंज इन डिमांड का इंक्रीज इन डिमांड वाला पॉइंट, जब डिमांड कर्व में राइटवर्ड मूवमेंट आ जाए। कैसे आ जाए बच्चों, राइटवर्ड शिफ्ट। क्लियर है? इस डायग्राम को कैसे एक्सप्लेन करना है भाई, जो पीछे स्क्रीनशॉट आपने ले लिया ना उन्हीं से ही पता लग जाएगा कि क्या एक्सप्लेन करना है। सिंपल लिखना होता है कि एक्स एक्सिस पे हम क्वांटिटी को दिखा रहे हैं, वाई एक्सिस पे हम प्राइस को दिखा रहे हैं। In this diagram OP is the price जो 10 है और क्वांटिटी फिर OQ हो जाएगी, and at the same price quantity increases from OQ to OQ dash या OQ1। इस तरीके से आप प्रेजेंट कर सकते हो। क्लियर है बच्चों? अब आते हैं, ये इंक्रीजिंग डिमांड था, ये पूरी फिगर को एक्सप्लेनेशन दे दी कि जो पीछे वाली फिगर में जो था इसे कैसे एक्सप्लेन करना है, जरा ध्यान से स्क्रीनशॉट ले लो। इस फिगर का एक्सप्लेनेशन है ये, इस वाली फिगर का ये रहा एक्सप्लेनेशन, स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले सकते हो, ठीक है। अब आते हैं increase in demand, sorry decrease, अच्छा कॉजेज आ गए अभी, ठीक है ठीक है, डिक्रीज इन डिमांड इसके बाद। अब ये जो इंक्रीज इन डिमांड है ये किसकी वजह से है, बता मैं चुकाई हूं आप लोगों को कि बच्चों या जो प्राइस है उसके अलावा जितने फैक्टर्स हैं उनमें सिर्फ चेंज होगा, प्राइस में कोई चेंज नहीं होगा। तो अगर आपने causes of increase in demand याद कर लिया ना बच्चों, तो causes of decrease in demand automatically आपका कवर हो जाएगा, तुरंत एकदम आंसर आ जाएगा उसका। तो causes of increase in demand कैसे सॉल्व होता है, क्या रीजन है इसके, क्या कॉजेज हैं। पहला कॉज, कि income of the consumer increase. बस जिस जिस पे मैं ऐसे डब्बा बना रहा हूं ना, बस इसी को चेंज कर देना आप। इंक्रीज की जगह जहां जहां इंक्रीज है वहां डिक्रीज, और जहां जहां डिक्रीज है वहां पर इंक्रीज कर दोगे तो causes of decrease in demand का आंसर भी आपको याद हो जाएगा। इसको चेंज कर देना, उल्टा कर देना है बस आपको। इसको फॉल की जगह अप कर देना, यहाँ फेवर की जगह अगेंस्ट कर देना, और इंक्रीज की जगह डिक्रीज कर देना, और यहाँ पर भी इंक्रीज की जगह डिक्रीज। जितने मैंने ये डब्बे बनाए हैं बस इनमें चेंज कर देना, दूसरा फैक्टर आ जाएगा। तो प्राइस के अलावा जितने अलग फैक्टर्स थे वो सारे के सारे हैं। देखो इनकम ऑफ द कंज्यूमर है, प्राइस ऑफ सब्सटीट्यूट है, प्राइस ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री है, टेस्ट एंड प्रेफरेंस है, प्राइस ऑफ, अ, एक्सपेक्टेशन है, मतलब फ्यूचर में कितना एक्सपेक्ट कर रहे हो आप, और नंबर ऑफ कंज्यूमर है। तो ये वो सारे के सारे फैक्टर हैं जिससे किसी भी कमोडिटी की डिमांड इफेक्ट हो सकती है without change in any price. अब आता है डिक्रीज इन डिमांड। बच्चों डिक्रीज इन डिमांड का मतलब क्या हुआ कि सेम प्राइस पे क्वांटिटी डिमांडेड डिक्रीज हो गई। कुछ नहीं है, जस्ट उल्टा है, जस्ट रिवर्स है इसके अंदर। प्राइस सेम था फिर भी क्वांटिटी में चेंज आ गया, हमने इसको एक्सप्लेन कर दिया। देख लो, in the given schedule when the price of commodity X is 150, 10 पे 150 और 10 पे ही 100 भी हो गई, तो इसकी वजह से हमारा जो डिमांड कर्व है वो कैसा हो जाएगा, अब लेफ्ट को शिफ्ट हो जाएगा। अब की बार डिमांड कर्व कैसा हो जाएगा बच्चों, लेफ्ट की तरफ को शिफ्ट हो जाएगा। पहले ये 150 क्वांटिटी थी, अब ये कितनी क्वांटिटी हो गई, 100 क्वांटिटी हो गई, ये लेफ्ट को शिफ्ट हो गया। और इस डायग्राम को एक्सप्लेन करने के लिए आप इस वाले पॉइंट का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं बच्चों। क्लियर है? अब जो मैंने आपको पिछले वाले रीजंस बताए थे उन्हीं रीजंस में चेंज है। अगर आपने स्क्रीनशॉट लिया तो देख सकते हो, जहां जहां इंक्रीज लिखा था वहां वहां डिक्रीज कर दो, और जहां जहां डिक्रीज था वहां वहां इंक्रीज कर दो, आपका आंसर आपके कदमों में आता हुआ। देखो यहाँ डिक्रीज कर दिया, यहाँ डिक्रीज कर दिया, यहाँ इंक्रीज कर दिया, फेवर की जगह अगेंस्ट कर दिया, और फ्यूचर एक्सपेक्टेशन में वहां इंक्रीज था, यहाँ डिक्रीज कर दिया, और यहाँ पर नंबर ऑफ पॉपुलेशन या कंज्यूमर्स डिक्रीज कर दिया। तो इस तरीके से हमने डिमांड चैप्टर को कंप्लीट कर लिया है। और कुछ स्क्रीनशॉट्स मैं अरेंज कर देता हूं आप लोगों के लिए जिसमें आप डिफरेंसेस को पढ़ सकते हो कि चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड और चेंज इन डिमांड में डिफरेंस क्या होता है। तो मैं स्लाइड से हट रहा हूं और मैं आपके सामने स्लाइड शो चला रहा हूं और आप लोग स्क्रीनशॉट लेके उन डिफरेंसेस को याद कर सकते हो बहुत अच्छे से, क्योंकि अब मुझे एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, अब आप खुद ही एक्सप्लेन करके समझ सकते हो, कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं आने वाली। देखो जी, ये है आपके सामने change in demand and change in quantity demanded में डिफरेंस। तो चेंज इन डिमांड किसकी वजह से होने वाला है, इनकम की वजह से, price of other related goods की वजह से, अ, फ्यूचर एक्सपेक्टेशन की वजह से, वो सारी चीजें, और वो सिर्फ और सिर्फ किसकी वजह से होने वाला है, प्राइस की वजह से। अगला, डिक्रीज इन डिमांड और डिक्रीज इन क्वांटिटी डिमांडेड में डिफरेंस आ सकता है। इसके भी तीन अच्छे पॉइंट बना रखे हैं।
मतलब तीन नंबर से ऊपर में डिफरेंस आने वाला है नहीं, तो तीन मैंने वो बेस्ट पॉइंट निकाल दिए आप लोगों के लिए जिससे आपको नंबर मिल जाएंगे पूरे पूरे। तीसरे पॉइंट में डिफरेंस बना, वो डायग्राम बना देना बस, और दो मैंने बेस्ट बेस्ट पॉइंट आपको दे दिया यहाँ पर। तो स्क्रीनशॉट ले लो, डायग्राम वाले में आपको डायग्राम बनाना है। अगला है increase in demand and increase in quantity demanded, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप। यहाँ पर भी तीन पॉइंट है और तीसरे वाले में क्या है, डायग्राम बना देना है, पूरे पूरे नंबर आ जाएंगे। तो बच्चों यहां तक हमने कर लिया और इस वन शॉट में हमने पूरे के पूरे डिमांड चैप्टर को कर दिया है नेस्त नाबूद, खत्म कर दिया। I think सभी को समझ में आ गया होगा। कोई भी क्वेरी, कोई भी डाउट है तो आप कमेंट में लिख सकते हैं, Telegram Group पे ज्वाइन कर सकते हैं आप केल्विन को, और अगर उसके अलावा भी कोई डाउट आता है तो हमारी Kelvin Live App को आप डाउनलोड करें, वहां पर आइए, हमारे साथ कोर्स के अंदर जुड़ जाइए और वहां पर हम आपको डिटेल में और सारी चीजें और ज्यादा फीचर्स के साथ और ज्यादा बेनिफिट के साथ समझाने वाले हैं। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वन शॉट में, नेक्स्ट वीडियो।